दोस्तो आज की वीडियो में दमासान टककर होने वाली है दा ट्राइबल चीफ रोमन रेंस और दा निव एच एक्षन एरो और बॉलिवूट विद्धिूट जमवल के बीच दोस्तो आपके फेवरेट सुपरस्टार को वोट करने के लिए वीडियो को लाइक करके कमेंड करो रोमन रेस अगर आपको रोमन रेस को जिताना है या विद्धिूट जमवल अगर आपको विद्धिूट जमवल को जिताना है दोस्तों बात करें रोमन रेस की जिनका रियल नेम लीटी जोसेफ अनौ है इनकी एज 36 एर से वही विद्यू जम्वल की एज 40 एर से रोमन रेस उनके करियर के शिरुवाती दोर में अमरिकन फुडवाल में डिफेंस लाइन प्लेयर रह चुके जिसमें ताकत और टेकनीक दोनों का इस्तिमाल होता है और अमरिकन फुडवाल प्लेयर बहुत स्ट्रॉंग होते हैं फॉर इग्जामपल गोल्ड बग रोमन रेस का इस्पियर फुडवाल टैकल से इस्पायर है जब रोमन रेस फुटबॉल खेलते थे उस टैम रोमन रेस का वेट 130 किलो था लेकिन रेसलिंग में आने के बाद रोमन रेस ने उनका वेट लॉस करके 120 किलो कर लिया बात करें विद्यू जम्वल की तो विद्यू जम्वल का वेट 75 किलो है लेकिन वेट रियल फाइट में ज्यादा काम नहीं आता अब बात करें जो चीज फैटिंग में काम आती है तो विद्यू तीन साल की उमर से कलारी की प्रैटिस कर रहे है और वो वाल के टॉप 10 मार्शल आटिस में आते है विद्यूत के कंबाइड आपने उनकी मुविस में देखा हूँगा रोमन रेस की फैमली बैगराउंड की बात कर रहे तो रोमन रेस की पूरी समोवा फैमली रैसलिंग के लिए ही जानी जाती है रोमन के फादा सीका जो के प्रोफेशनल रैसलर रह चुके है और योकोजोना, रिकेशी, उमेगा, दा टोंगो कीड, दा उसो एंड दा रोक रोमन रेस के कजन है यानि ये पूरी फैमली ही लडाकू फैमली है और एक कोमन फैट के फादर अगर किसी चीज में स्पेशलिस्ट हो तो उसका बेटा उससे भी ज्यादा स्पेशलिस होता है आप मीन सक्सेस्फुल होता है इन मोस्ट अब दा केसे अब इस फैट के बारे में आपकी क्या राह है कमेंड करके जरूर बताना लेकिन रोमर रेस उनके फादर सीका से ज्यादा सक्सेस्फुल रेसलर है और बात करें विद्यू जम्वल की तो विद्यू तो एक आर्मी ओफिसर के बेटे है और नो डाउट एक आर्मी ओफिसर बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग होता है और बहुत ज्यादा इंटेलिजिंट भी तभी तो वो वास कंडिशन में भी बिल्कुल साही डिसीजन लिता है अब मेरे फाइनल ओपिनियन से पहले इस वीडियो इस डेडिकेटेट टू असगर अली रेसलिंग टॉक हिंदी फैमिली का इससा बनने और बने रहने के लिए दिल से देंक्यू और मेरे दूसरे वीवर जिनने वीडियो में फीचर होना है तो बस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो पे कमेंड करो और चलिए जानते हैं अगर रोमन रेस और विद्यू जम्वल के बीच एक स्ट्रीट फाइट हुई तो कौन जीतेंगा आप रोमन रेस के आयड़ 6 फूट एंट 3 इंचेस है और उनका वेड जैसे मैंने वीडियो में पहले ही का कि रोमन रेस का वेड 120 किलो है यानि रोमन रेस विद्यू जम्वल के सामने बहुत अट्टे कट्टे अपोनेंड हुँँगे आप विद्यूत जम्वल की हाइट 5 फूट और 11 इंची से और उनका वेट 75 किलो है यानि हम विद्यूत जम्वल को रेमी स्टेरियो समझ सकते है जिसमें हाइट के मामले में विद्यूत जम्वल की हाइट रेमी स्टेरियो से ज्यादा है लेकिन वेट के मामले में दोनों का ही वेट लगबग बराबर है तो अगर हम विद्यूद जबवल को रेमी स्टेरियो कंसीडर कर ले तो रोमन रेस विद्यूद का क्या हाल करेंगे यह हमने हैलोईनस सेल में देख चुके है लेकिन विद्यू जम्वाल एक कलारी फाइटर है अभी मैंने जो कहा उसका उल्टा भी हो सकता है कि क्या पता है विद्यू रोमन रेस को डिस्ट्रॉय करते बट प्राबलम है के कलारी बहुत पुरानी टेकनीक है और मॉडरन कंबाइट में एक कलारी फाइटर कैसे परफॉर्म करेंगा ये बहुत मुश्किल सवाल है अब एक स्ट्रीट फाइट में जीतने के लिए चाहिए होता है स्पीड, स्टैमिना, स्ट्रेंड and एंडूरेंस और आपको क्या लगता है अगर दोनों के बीच धमासान यूद हुआ तो कौन जीतेंगा कमेंट करके ज़रूर बताना अब ये वीडियो रोमन रेस या विद्यू जम्वल को वीक बताने के लिए नहीं था दोनों ही अपने प्रोफेशन में मास्टर है जा रोमन रेस यूनिवर्सल चैंपियन और एक अक्टर है वही विद्यू जम्वल एक अक्टर, मार्शल आर्टिस, इस्टर्ण मैन और एक अक्शन कुरिय ग्राफर है दोनों ही उनकी फिल्ड में आसम है लेकिन कुशन तो वही है कि दोनों में से कौन है बेस्ट, रोमन रेस या विद्यू जम्वल, कमेंट करके ज़रूर बताना सो बस आज की वीडियो यही तक थी अगर यह वीडियो या इस चैनल की दूसरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेर करें और इस वीडियो को लाइक भी करतें और हाँ अगर आप पहली बार रेस्लिंग टॉक हिंदी पे आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आपको मेरी निव वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे सो सी यू गाइस इन माइन नेक्स वीडियो